जैसे जैसे गुजरात के चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं, हम देख रहे हैं कि कॉंग्रेस पूरी तरह से कॉलाप्स दी जा रहे हैं कॉंग्रेस को कोई भी वोट नहीं दे रहा हूं कॉंग्रेस के दो किसम के वोटर होते थे, एक वो दो किसम के वोटर थे जो एक वो जो कॉंग्रेस को वोट देते थे क्योंकि वो बीजेपी से नफरत करते थे, बीजेपी को वोट नहीं देना चाते थे, बीजेपी के 27 साल से कुशासन से तंग दे थे, एक और वो वोटर था जो की BJP से तो तंग था BJP को वोट नहीं देना चालता था लेकिन वो Congress से ज़ादा नफरत करता था इसलिए मजबूरी में उसे BJP की पास जाना परता था यह दोनों के सो वोट देता था वो भी BJP से हट के आम आदमी पार्टी को वोट दे रहा है और कॉंग्रेस का भी सारा वोट आमादमी पार्टी की तरफ शिफ्ट कर रहा है और 27 साल के कुशासन की वज़े से जो जो लोग तंग आ गए हैं वो आमादमी पार्टी को वोट दे रहे हैं तो मेरा अपना अनुमान है कि कॉंग्रेस का वोट शेर तेरा परसेंट से भी नीचे जाएगा और उनकी मुझे लगता है कि चार या पांच सीट आएंगी मैं जन्ता से निवेदन करना चाहता हूं कि यह सीधा सीधा मुकाब्दा आमादमी पार्टी और BJP की बीच में हैं अभी भी अगर कोई हार्डकॉर कॉंगरês के वोटर बचे हैं वह अपना वोट कॉंगरेस को देकर खराब ना करें आम आदमी पार्टी को वोट दें, आम आदमी पार्टी एक उमीद दे रही है आपके बच्चों के लिए, आपके परिवार के लिए.